जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel पर। 31 तीन 2024 को फाइनेंशियल ईयर 23-24 असेसमेंट ईयर 24-25 खत्म हुआ था, जिसकी आईटीआर आपको भरनी पड़ेगी। तो दोस्तों आईटीआर भरने के लिए एक डेडलाइन, एक ड्यू डेट, एक टाइम डिफाइन कर रखा है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने, लेकिन इस साल से एक ड्रास्टिकली चेंज आ गया है ड्यू डेट के अंदर। वो क्या है, कैसे है, वो आपका सारा का सारा डाउट इस वीडियो में क्लियर हो जाएगा। तो मेक श्योर करें इस वीडियो के लास्ट तक आप बने रहें, ताकि आपको ड्यू डेट के जितने भी फंडे थे, old tax regime, new tax regime, deduction exemptions, तो कौन सी ड्यू डेट आपकी नॉर्मल आईटीआर की है, बिलेटेड आईटीआर की है और अपडेटेड आईटीआर की है, ये सारी की सारी हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। अभी तक हमें सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक जरूर करें और इस वीडियो को उन सभी लोगों में शेयर करें जो चाहते हैं कि उनको ड्यू डेट उनकी पता लग जाए। तो देर न करते हुए सीधा ही आपको आईटीआर ड्यू डेट्स के बारे में बताने वाले हैं। आईटीआर ड्यू डेट को लेकर के दोस्तों बहुत सारा कंफ्यूजन है। आपको पता होगा इकतीस तीन दो हज़ार चौबीस को जो हमारा साल खत्म हुआ था, फाइनेंशियल ईयर तेईस चौबीस था, असेसमेंट ईयर चौबीस पच्चीस था। क्या ड्रास्टिकल चेंज आया है यहाँ पे, वो हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। तो मेक श्योर इस वीडियो के लास्ट तक आप जरूर बने रहें, ताकि आपको आईटीआर भरने से पहले, आईटीआर भरने के बाद किसी भी तरह की इंटरेस्ट, लेट फीस, पेनल्टी वगैरह ना देनी पड़े। दोस्तों अगर आप एक इंडिविजुअल हैं, मतलब आपके पैन कार्ड का जो फोर्थ करेक्टर होता है वो पी होता है, मतलब आप पर्सन हैं। इसके बाद में अगर आप एक एचयूएफ हैं, एचयूएफ होते हैं हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली, एओपी हैं, बीओआई हैं। दोस्तों whose books of account not required to audited, इसका क्या मतलब हुआ, अगर आप एक सेल परचेज करते हैं और आपकी जो सेल है एक करोड़ रुपए से ज़्यादा है, आप एक सर्विस प्रोवाइडर हैं और आपकी रिसीट पचास लाख रुपए से ज़्यादा है, तो आपको किसी चार्टर्ड अकाउंटेंट से ऑडिट करवानी पड़ती है। और नॉन ऑडिट केस में अगर आप एक इंडिविजुअल हैं, प्रोफेशनल हैं, छोटे बिजनेसमैन हैं, I T R one भरते हैं, टू भरते हैं या फोर भरते हैं, लेकिन कई कई बार I T R three भी आप भर लेते हैं बिना किसी टैक्स ऑडिट के। सैलरी की इनकम है, long term short term capital gain है, अदर सोर्स की इनकम है, प्रजम्पटिव टैक्सेशन है, एफ एंड ओ के अंदर काम किया है, इंट्राडे के अंदर काम किया है, तो आप लोगों के लिए दोस्तों जो ड्यू डेट है इकतीस जुलाई दो हज़ार चौबीस है। वीडियो यहाँ पे खत्म नहीं हुई है, मेक श्योर करें, काफ़ी सारी नई चीज़ें आपको इस वीडियो में पता चलने वाली हैं। इकतीस जुलाई दो हज़ार चौबीस से पहले पहले आपको अपनी आईटीआर भर देनी है। लेकिन दोस्तों जिनका टीडीएस कटा है, तो हमने पहले भी डिस्कस किया है कि उनको आपके छब्बीस एस के अंदर ए I S T S में आपको चेक करना है, क्योंकि ऑन रिकॉर्ड इनकम यहाँ पे उनकी शो होती है। तो इकतीस मई तक आपका जो सारा का सारा अपडेट होना था, अब मोस्ट ऑफ the cases में सभी का टीडीएस वगैरह अपडेट हो चुका है, छब्बीस एस अपडेट हो चुका है। तो आपके पास में टीडीएस अपडेट होने के बाद में दोस्तों अगर जून महीना आपका निकल गया है तो जुलाई जुलाई का एक महीना ओनली थर्टी डेज का टाइम आपके पास आईटीआर भरने के लिए बचा है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों individual HUF, AOP, BOI whose books of account are required to audited. मैंने आपको बताया था सेल एक करोड़ से ज़्यादा, सर्विस पचास लाख से ज़्यादा है, तो क्या करना पड़ेगा आपको, किसी सीए से, चार्टर्ड अकाउंटेंट से टैक्स ऑडिट करवानी पड़ेगी। ये टैक्स ऑडिट आपको तीस सितंबर से पहले पहले करवानी पड़ेगी। गवर्नमेंट कहती है ऑडिट करवाने के बाद आपको कम से कम एक महीने का टाइम तो हम देने वाले हैं, आप इकतीस अक्टूबर दो हज़ार चौबीस से पहले पहले अपनी आईटीआर भर दें। कौन सी आईटीआर? जो टैक्स ऑडिट वाली होने वाली है। अब दोस्तों belated ITR, belated किसी को हम हैप्पी बर्थडे बोलते हैं कि बी लेटेड हैप्पी बर्थडे भैया यार तेरे को मैं कल बर्थडे नहीं बोल पाया था तो आज मैं तेरे को बर्थडे बोल रहा हूँ। 31 जुलाई 2024 से पहले पहले भैया मैं अपनी रिटर्न नहीं भर पाया था, कोई दिक्कत नहीं है। If return not filed 31 जुलाई तो 31 दिसंबर तक आप इसको बिलेटेड आईटीआर भर सकते हैं, लेकिन लेट फीस आपको देनी पड़ सकती है। कब देनी पड़ सकती है? अगर आपकी इनकम ढाई लाख रुपए तक है तो कोई लेट फीस नहीं है। अगर आपकी इनकम ढाई लाख से पाँच लाख पर है तो एक हज़ार, पाँच लाख से ज़्यादा है तो पाँच हज़ार रुपये की लेट फीस देनी पड़ेगी। और इकतीस दिसंबर के बाद में दोस्तों नॉर्मल आईटीआर भी नहीं भर सकते और बी लेटेड आईटीआर भी नहीं भर सकते हैं, लेकिन आईटीआर यू आप भर सकते हैं। इसके बाद में दोस्तों ओल्ड टैक्स रिजाइम बी लेटेड में अवेलेबल नहीं होगा। ये जो हमारी वीडियो का मेन पार्ट था, इकतीस सात दो हज़ार चौबीस तक अगर आप आईटीआर भरते हैं तो ओल्ड टैक्स रिजाइम में आप जा सकते हैं, यहाँ पे आपको डिडक्शन एग्जम्पशन मिलने वाली है, लेकिन इसके बाद आप जाएंगे तो आपको नहीं मिलने वाली है डिडक्शन और एग्जम्पशन। बात करते हैं दोस्तों रिवाइज रिटर्न की। आईटीआर भर दी थी, आपसे हो गई है कोई गलती, अब उस गलती को सुधारना चाहते हैं। गलती कैसी है? अगर आपने टीडीएस कम क्लेम कर लिया था, आपका रिफंड कम आ रहा है दोस्तों, अगर आपका इनकम है वो आपने ज़्यादा दिखा दी, तो इसके अंदर आपका जो बेनिफिट हो रहा है उसको भी आप यहाँ पे शो कर सकते हैं कि मतलब आपके बेनिफिट के लिए रिवीजन है। अगर आपने इकतीस जुलाई से पहले भरी थी या इकतीस दस से पहले भरी थी या इकतीस दिसंबर से पहले भरी थी और अभी तक उसको आपने चेंज करना चाहते हैं, अपडेट करना चाहते हैं, तो इकतीस दिसंबर तक आप इसको रिवाइज कर सकते हैं। रिवाइज करने की फीस दोस्तों एक हज़ार या पाँच हज़ार तब लग सकती है जब आपने ओरिजिनल रिटर्न को वेरीफाई नहीं किया था, क्योंकि अगर आप ओरिजिनल रिटर्न को तीस दिन में वेरीफाई नहीं करेंगे तो ये माना जाएगा कि आपने रिटर्न लगाई ही नहीं थी। तो इकतीस दिसंबर के बाद ना तो आप रिटर्न लगा पाएंगे ना उसको रिवाइज कर पाएंगे। कर तो पाएंगे लेकिन दोस्तों अपडेटेड आईटीआर आईटीआर you के माध्यम से कर पाएंगे, जो एक खतरनाक है, जहां पे आपका बेनिफिट नहीं हो सकता है। ना तो आप उसको, आप अपने टैक्स को बढ़ा सकते हैं रिफंड को, ना आप इनकम को कम कर सकते हैं। तो इस तरह से भरी हुई रिटर्न को आप एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार, जितनी बार मर्जी चेंज करें, लेकिन ज़्यादा बार चेंज करेंगे तो डिपार्टमेंट को डाउट हो जाएगा कि व्यक्ति बार बार चेंजेस क्यों कर रहा है। तो इस तरह से इकतीस दिसंबर तक आप अपनी रिटर्न को रिवाइज कर सकते हैं। अब ITR U updated ITR section one thirty nine eight A, जिसके बारे हम बार बार बात कर रहे थे, ये भर सकते हैं। ITR U two year from the end of the relevant assessment year. दोस्तों जो असेसमेंट ईयर खत्म होने के दो साल तक आप इसको भर सकते हैं। मैंने आपको बताया था कि अभी असेसमेंट ईयर आपका चौबीस पच्चीस है, इसकी इकतीस जुलाई तक भरनी है, ऑडिट हो रही है तो इकतीस अक्टूबर तक भरनी है, और कुछ चेंज करना चाहते हैं या बी लेटेड भरनी है तो इकतीस दिसंबर तक आप भर सकते हैं। लेकिन दोस्तों ये असेसमेंट ईयर आपका खत्म होगा इकतीस तीन दो हज़ार पच्चीस को और इकतीस तीन दो हज़ार सत्ताईस तक आप अपनी रिटर्न इस साल की भर सकते हैं, लेकिन वो होगी I T R U updated I T R, जिसके अंदर कोई रिफंड नहीं आ सकता, किसी तरह का कोई आप इनकम को कम नहीं कर सकते। तो आपको क्या करना होगा दोस्तों, इस केस में अपनी जो चालान भरना पड़ेगा, टैक्स भरना पड़ेगा, लेट फीस पेनल्टी और एडिशनल टैक्स पच्चीस परसेंट या पचास परसेंट और भरना पड़ेगा। इससे जो पिछला साल था असेसमेंट ईयर तेईस चौबीस, इसको इकतीस तीन छब्बीस तक भर सकते हैं।
असेसमेंट ईयर बाईस तेईस को इकतीस तीन पच्चीस तक भर सकते हैं, लेकिन रिफंड नहीं ले सकते हैं, लेट फीस पेनल्टी देनी पड़ेगी, एडिशनल टैक्स आपको देना पड़ेगा। आईटीआर you आप भर सकते हैं। तो फिलहाल तीन सालों की आईटीआर पॉसिबल आपकी अभी भी है। अब ओल्ड टैक्स रिजाइम और न्यू टैक्स रिजाइम के बारे में बहुत सारे लोगों का कंफ्यूजन था दोस्तों। अगर आप ओल्ड टैक्स रिजाइम में जाना चाहते हैं, बहुत सारी डिडक्शन एग्जम्पशंस का बेनिफिट लेना चाहते हैं, तो आपको पता होगा दोस्तों आपको अपनी आईटीआर इकतीस जुलाई से पहले भरनी पड़ेगी, जो होती है वन थर्टी नाइन वन के अंदर। <clears throat> अगर आप बिलेटेड आईटीआर 139 फोर में भरते हो तो इसके अंदर आपको ओल्ड टैक्स रिजाइम का बेनिफिट नहीं मिलने वाला है। तो फॉर्म टेन आई ई ए भी भरना पड़ सकता है, वो इकतीस जुलाई से पहले। अगर आप I T R one भर रहे हैं, I T R to भर रहे हैं तो किसी भी तरह का फॉर्म नहीं भरना है। I T R three भर रहे हैं या I T R four भर रहे हैं तो फॉर्म टेन आई ई ए आपको पहले भरना पड़ेगा, तभी आप ओल्ड टैक्स रिजाइम में जा पाएंगे। दोस्तों असेसमेंट ईयर चौबीस पच्चीस, फाइनेंशियल ईयर तेईस चौबीस से जो हमारा न्यू टैक्स रिजाइम है वो डिफॉल्ट है, मतलब अगर आप कुछ नहीं बताते हैं तो सिंपली आप न्यू के अंदर चले जाएंगे। अगर आपने ऑप्ट आउट करना है न्यू से और जाना है ओल्ड के अंदर तो इकतीस जुलाई से पहले पहले, ऑडिट वाले केस में इकतीस अक्टूबर से पहले पहले आपको आईटीआर भर देनी है ताकि आपको ओल्ड टैक्स रिजाइम का बेनिफिट मिल जाए। अब आईटीआर फाइल नहीं करी आपने इकतीस जुलाई तक और ऑटोमेटिकली ये न्यू टैक्स स्लैब में आपको प्रोसेस कर देगा। सपोज करो इकतीस अगस्त दो हज़ार चौबीस को आप आईटीआर भरते हो और वहाँ पे आपने ओल्ड टैक्स रिजाइम सेलेक्ट कर लिया तो आपकी आईटीआर न्यू टैक्स रिजाइम में ही प्रोसेस हो जाने वाली है। ओल्ड टैक्स रिजाइम इकतीस दिसंबर के बाद तो वैसे भी आईटीआर you में अवेलेबल नहीं होने वाला है, बिलेटेड आईटीआर में नहीं होने वाला है। ओनली आईटीआर थ्री और फोर के लिए दोस्तों आपको टेन आई ई ए का फॉर्म भरना है जो कि इकतीस जुलाई से पहले पहले है। Then you can changes, आपकी अपनी आईटीआर को रिवाइज कर सकते हो। एक बहुत सारे लोगों ने और क्वेश्चन किया था, सर मैंने आईटीआर वन भर दी है न्यू टैक्स रिजाइम में, अब मैं इसी आईटीआर को या तो वन भरना चाहता हूँ, टू भरना चाहता हूँ, थ्री भरना चाहता हूँ, एक तो फॉर्म चेंज करना चाहता हूँ, एक मैं न्यू से ओल्ड में जाना चाहता हूँ, तो क्या ये पॉसिबल है? तो जी हाँ दोस्तों, ये बिल्कुल पॉसिबल आपका होने वाला है।
तो दोस्तों इनकम टैक्स पोर्टल पर हम I T R one या टू, फॉर एग्जांपल मैं आपको I T R to का फॉर्म भर के दिखाने वाला हूं। जैसे हम प्रोसीड विद I T R two करते हैं, यहाँ पे हम पार्ट ए जनरल इन्फॉर्मेशन में जैसे आएंगे, चाहे आप I T R one का फॉर्म भर रहे हो चाहे आप I T R to का फॉर्म भर रहे हो, फाइलिंग स्टेटस पर जैसे आप आएंगे तो ये देखिए ड्यू डेट इकतीस जुलाई से पहले वन थर्टी नाइन वन, इकतीस जुलाई के बाद भर रहे हैं तो वन थर्टी नाइन फोर के अंदर आपको रिटर्न भरनी है। अब नीचे आ जाएं दोस्तों, ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, do you wish to exercise the option एक सौ पंद्रह B S C opting out new tax regime. ये कहता है न्यू टैक्स रिजाइम को आपको ऑप्ट आउट करना है क्या? अगर आपको न्यू टैक्स रिजाइम में ही रहना है तो आपको यहाँ पे नो करना है। अगर आप चाहते हैं कि मुझे तो ओल्ड टैक्स रिजाइम में जाना है तो सिंपली आपको यहाँ पे येस कर देना है। इसके अलावा I T R one और टू में कोई भी अलग से आपको यहाँ पे डिक्लेरेशन नहीं देनी है। न्यू टैक्स रिजाइम में जाना है तो नो पर क्लिक करना है और ओल्ड टैक्स रिजाइम में जाना है तो आपको येस पर क्लिक करना है। अब मैं आपको I T R four या थ्री जो कि बिजनेस की इनकम होती है वहां पर भर के आपको दिखाने वाला हूं कि वहां पर आपको ये क्या दिखाता है। जब I T R four के जनरल इन्फॉर्मेशन में हम आ जाते हैं तो फिर से ये सेम क्वेश्चन आपसे पूछता है, have you exercise option एक सौ पंद्रह B S C six of opting out new tax regime. दोस्तों आपने अगर न्यू टैक्स रिजाइम में जाना है तो सिंपली नो पर क्लिक कर दें और आपको कोई भी देखिए अलग से फॉर्म वगैरह नहीं भरना है। लेकिन आप चाहते हैं कि आपको ओल्ड टैक्स रिजाइम में जाना है, डिडक्शन और एग्जम्पशन की छूट लेनी है, तो आपको फिर से येस विद इन ड्यू डेट, अगर आप 31 जुलाई से पहले भरते हैं तो आपको येस करना है और ड्यू डेट के ऊपर क्लिक कर देना है। लेकिन येस करके बियॉन्ड ड्यू डेट, अगर ड्यू डेट के बाद आप भरते हैं तो ये देखते हैं टेन आई ए फॉर्म आप यहाँ पे भर सकते हैं, लेकिन उसका बेनिफिट आपको नहीं मिलेगा। ये देखिए if option other than no is selected, मतलब अगर आप न्यू टैक्स रिजाइम में नहीं जाना चाहते हो, फिर कहता है please furnish date of filing acknowledgement number of ten I E A note, फिर फिर से यहाँ पे नोट देता है for opting out option should be exercise on or before due date of filing of one thirty nine one. दोस्तों वन थर्टी नाइन वन की डेट है इकतीस जुलाई है। वैसे तो आप इकतीस दिसंबर तक वन थर्टी नाइन फोर में आईटीआर भर सकते हैं, लेकिन अगर आप बी लेटेड आईटीआर भरते हैं तो आप क्या करेंगे, ओल्ड टैक्स रिजाइम में नहीं जा पाएंगे, फिर आपको न्यू टैक्स रिजाइम में ही रहना पड़ेगा। तो होप आपकी काफ़ी सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। आईटीआर वन और टू के अंदर कोई भी अलग से फॉर्म नहीं भरना है, न्यू में जाना है तो नो करना है, ओल्ड में जाना है तो येस करना है। और वहीं पर आईटीआर थ्री और फोर बिजनेस की इनकम है, अगर आपने न्यू में जाना है तो नो करना है और ओल्ड में जाना है तो दोस्तों येस करके फॉर्म टेन आई ई ए भर के उसकी तारीख और एक्नॉलेजमेंट नंबर आपको यहाँ पे डाल देना है। फॉर्म टेन आई ई ए हमने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है, तो वो भी आप देख सकते हैं हमारे चैनल पर विजिट करके।
वीडियो अच्छी लगे तो हमें लाइक ज़रूर कर दें, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दें, क्योंकि हमारा दो लाख का हमारा टारगेट था तीस जून का, वो अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ है। इस वीडियो को उन सभी लोगों में शेयर करें जिन्हें आईटीआर भरनी है लेकिन ड्यू डेट से लेकर के टेंशन में थे। कोई डाउट क्वेरी क्वेश्चन दोस्तों, ऐसा कोई सवाल हमारा इस वीडियो में डिस्कस करने से रह गया हो तो आप कमेंट कर सकते हैं, हम उसका रिप्लाई करने की कोशिश करेंगे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।